हेलो एवरीवन, देखो आजकल मेजोरिटी लोगों को विजन की प्रॉब्लम्स है। किसी को दूर की चीजें दिखाई नहीं देती, किसी को पास की और किसी को दोनों। विजन की यही problems myopia, hypermetropia and presbyopia कहलाते हैं। आखिर क्या रीजन है इनके पीछे और कैसे इससे ठीक हो सकते हैं, आइए जानते हैं आज की इस video में। देखो पिछले video में हमने ह्यूमन आइज के पार्ट्स और उनके फंक्शंस को समझा था। इसमें हमने ये देखा था कि लेंस और सिलरी मसल्स लाइट को रेटिना पे कैसे प्रोजेक्ट करते हैं। इसमें लेंस कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स हो जाती है, जिसे हम पावर ऑफ अकोमोडेशन कहते हैं। अभी यही लाइट रेटिना के बजाय रेटिना के आगे प्रोजेक्ट होती है तो उसे Myopia डिफेक्ट कहते हैं, और अगर ये पीछे प्रोजेक्ट होती है तो उसे Hypermetropia कहते हैं। चलो इन दोनों को डिटेल में समझते हैं, स्टार्टिंग विथ Myopia. देखो Myopia को nearsightedness बोलते हैं, जिसका मतलब होता है पास का दिखाई देना। इसमें पर्सन को पास की चीजें तो अच्छे से दिखाई देती है, बट दूर की चीजें ब्लर दिखाई देती है। इसका मेन रीजन है कि लाइट रेटिना के बजाय रेटिना के आगे कन्वर्ज होती है, और ऐसा होने के सिर्फ दो पॉसिबिलिटीज है। इसमें पहली है लेंस की कन्वर्जेंस पावर का ज्यादा होना और दूसरी है आई बॉल का स्लाइटली बड़ा होना। इन दोनों सिनारियोज में लाइट रेटिना से पहले हिट करती है and as a result person myopia का शिकार हो जाता है। इसको ठीक करने के लिए हम कॉन्केव लेंस को यूज करते हैं। देखो कॉन्केव लेंस इनकमिंग रेज को थोड़ा स्प्रेड करता है, जिसके कारण उनकी प्रोजेक्शन लेंस बढ़ जाती है और वो रेटिना पे प्रॉपरली हिट करते हैं and as a result patient को फिर से चीजें दिखाई देने लगती है। अब समझते हैं Hypermetropia को। Hypermetropia को लॉन्ग साइटेडनेस कहते हैं, जिसमें लॉन्ग का मतलब होता है दूर का और साइटेडनेस का मतलब होता है दिखाई देना। इसमें पर्सन को दूर की चीजें क्लियरली दिखाई देती है बट पास की चीजें ब्लरी दिखाई देती है, और इसका रीजन है कि लाइट रेज रेटिना के पीछे कन्वर्ज होती है। देखो ऐसा होने की दो पॉसिबिलिटीज है। पहली, या तो लेंस की कन्वर्जिंग पावर कम होना और दूसरी आई बॉल्स का छोटा हो जाना। इन दोनों सिनारियोज में लाइट रेटिना से आगे हिट करती है and as a result person hypermetropia का शिकार हो जाता है। अभी इसे ठीक करने के लिए हम यूज करते हैं कॉन्वेक्स लेंस। कॉन्वेक्स लेंस की कन्वर्जिंग पावर ज्यादा होती है, जो इनकमिंग रेस को थोड़ा पहले ही कन्वर्ज कर देती है एंड एज अ रिजल्ट इनकी प्रोजेक्शन लेंथ शॉर्ट हो जाती है और लाइट रेज डायरेक्टली रेटिना पे हिट करते हैं। इससे पेशेंट पास की चीजों को भी देख पाता है। अभी यहां तक video समझ में आया है तो यार लाइक करो।
अब बचता है हमारा लास्ट डिफेक्ट presbyopia. Presbyopia को एज रिलेटेड फार साइटेडनेस बोलते हैं, जिसका मतलब होता है उम्र से संबंधित दूरदर्शिता। हाँ, यही। देखो, ये डिफेक्ट मोस्टली 40 के बाद के लोगों में देखा जाता है। अगर तुमने नोटिस किया होगा तो घर में हमारे पिताजी, दादाजी, ताऊजी किताबें या फिर अखबार पढ़ते समय उनका चश्मा लगाते हैं। हाँ, यही है presbyopia. देखो, एज के साथ साथ हमारी सिलरी मसल्स और लेंस अपनी फ्लेक्सिबिलिटी को खो देते हैं, जिसके कारण वो प्रॉपरली कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स नहीं हो पाते and as a result lens पास के ऑब्जेक्ट को फोकस नहीं कर पाती and because of which person suffers presbyopia. देखो, यूजुअली presbyopia वाले पेशेंट बाईफोकल या फिर प्रोग्रेसिव लेंस का यूज करते हैं। इस लेंस की खास बात यह होती है कि पास की और दूर की दोनों विजन ये साइमल्टेनियसली क्योर करता है। मतलब किसी को अगर बुढ़ापे में चीजें ऐसी दिखाई देती होगी तो वो बायफोकल या फिर प्रोग्रेसिव लेंस के बाद ऐसी दिखाई देगी। तो ये थे हमारे आईज के तीन मेन डिफेक्ट्स। अभी कुछ लोग कलर ब्लाइंड भी होते हैं जिनको कुछ कुछ कलर्स दिखाई नहीं देते। इसके पीछे कुछ अलग science है। बट अगर तुम्हें इनमें से कोई चीज दिखाई दे रही है तो उसे दबाओ। और हाँ, कलर से याद आया, लाइट से कलर कैसे फॉर्म होता है ये मैंने समझाया है इस प्रिज्म वाले वीडियो में, तो यहाँ पे क्लिक करो, तुमसे वही मिलूंगा। Bye bye.